जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग एक नए सूचकांकों के साथ, एक नए तथ्यों के साथ आगे आ रहे हैं जिसका नाम है अग्नि पी प्राइम। तो अग्नि पी प्राइम क्या है? अग्नि पी प्राइम ये अग्नि श्रृंखला का एक बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे हाल ही में डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है और ये एक परमाणु मतलब बैलिस्टिक मिसाइल है और इसको भारत के क्रम में जब रखा जा रहा है तो इसकी मारक क्षमता को 1000 से लेकर के 2000 के बीच में लाया गया है। तो आइए जानते हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल का इसमें क्या योगदान है। तो अग्नि पी प्राइम का नाम इस वजह से रखा गया है क्योंकि इसकी मारक क्षमता की बातें इसमें की जाती हैं। इसके पहले की जो हमारी अग्नि मिसाइल आ चुकी थी उन मिसाइलों की भी बात की गई थी। और दूसरी चीज़, जब बैलिस्टिक मिसाइल की बात की जाती है तो वहाँ पे देश की रक्षा और प्रतिरक्षा तंत्र को ध्यान में रख करके इस तरह की मिसाइलों का डिजाइन किया जाता है। तो अभी सबसे पहली चीज़ ये है कि ये मैटर कब से आया था, तो इसका जो अभी डीआरडीओ ने सफल परीक्षण किया है, किस संस्था द्वारा किया गया है? डीआरडीओ द्वारा। बहुत अच्छे से जानिए, डीआरडीओ मतलब डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा अभी हाल में इसका जो परीक्षण किया गया है, तो उस परीक्षण में इसकी जो तारीख और दिनांक रखी गई थी वो 18 दिसंबर 2021 की रखी है। तो 18 दिसंबर 2021 को डीआरडीओ द्वारा अग्नि पी प्राइम 2021 का अनावरण किया गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि अग्नि मिसाइल की रेंज में इसकी जो संगठन को जोड़ा गया है उसमें सबसे बड़ी बात इन चीजों को लेकर के है कि इसकी मारक क्षमता को उन सभी मिशन और उद्देश्यों के लिए तैयार किया गया था जो भारत की रक्षा और प्रतिरक्षा तंत्र प्रणाली के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसकी जो तारीख थी उसको याद कर लीजिए, 18 दिसंबर 2021 और अग्नि पी प्राइम 2021 की बात जो की गई है वो डीआरडीओ द्वारा इसको विकसित किया गया है। तो यहाँ पे एक चीज और चीज जानने लायक है कि 18 दिसंबर जब 2021 को डीआरडीओ द्वारा किया गया तो ये इसका दूसरा संस्करण है। कौन सा है? दूसरा संस्करण है। इसके पहले भी इस मिसाइल का एक परीक्षण किया गया था। तो इसका जो पहला परीक्षण हुआ था, बहुत अच्छे से जानिए, पहला जो इसका परीक्षण किया गया था उस परीक्षण की जो तारीख थी तो यहाँ पे 18 दिसंबर 2021 को किया गया था और इसके पहले इसकी जो थी वो 28 जून 2021 को, 28 जून 2021 को इस पी प्राइम का सफल परीक्षण किया जा चुका था। तो यहाँ पे जो बातें आ रही हैं कि इसका अभी जो दूसरा संस्करण अभी हाल में ही जो किया गया है उसकी तारीख क्या थी? 18 दिसंबर 2021। तो 18 दिसंबर 2021 इसका दूसरा संस्करण है और पहले संस्करण में इसकी जो उपलब्धता जगाई गई थी, वो हमारा पहला परीक्षण था, जिसकी तारीख थी 28 जून 2021। इसी क्रम को अगर हम आगे बढ़ाते हैं तो यहाँ पे एक चीज और सामने निकल के आती है कि ये जो डीआरडीओ द्वारा agni prime का जो सफल परीक्षण किया गया है, तो इसका आयोजन स्थल कहाँ पे था। मतलब आयोजन स्थल का मतलब ये हो जाता है कि कौन सा ऐसा स्थान था जहाँ से इसका परीक्षण किया गया। तो आयोजन स्थल की अगर हम बात करते हैं तो वहां पे ये चीजें बहुत अच्छे से क्लियर कर दीजिए कि इसका जो आयोजन स्थल था वो ओडिशा का, बहुत अच्छे से जानिए कहाँ पे था, ओडिशा। ओडिशा जो हमारा पश्चिम बंगाल के पास पड़ता है, तो ओडिशा का कौन सा था, बालासोर स्थल था। कौन सा था, बालासोर। यहाँ पे बहुत सारे आपके परीक्षण होते रहते हैं। तो बालासोर के पास एक द्वीप पड़ता है, उड़ीसा का बालासोर था और बालासोर के पास एक द्वीप है जिस द्वीप का नाम हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति एपीजे, बहुत अच्छे से जानिए एपीजे अब्दुल कलाम, बहुत अच्छे से जानिए कौन सा द्वीप है ये, अब्दुल कलाम द्वीप पर किया गया है। तो ये जो द्वीप है, जो आइलैंड है, ये बालासोर में पड़ता है और बालासोर कहाँ पे, कर्नाटक में पड़ता है। तो इसका आयोजन स्थल क्या था, उड़ीसा का बालासोर का एपीजे अब्दुल कलाम का द्वीप मतलब आइलैंड था। तो यहाँ पे इसका अभी सफल परीक्षण किया गया है। तारीख क्या थी, 18 दिसंबर 2021 को इसका सफल परीक्षण किया गया है। तो ये तो हो गई हमारे आयोजन स्थल की बात। अब आयोजन स्थल की बात को जब हम देखते हैं तो इसकी विशेषता की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी विशेषता है अग्नि पी प्राइम में, क्यों ये चर्चा में चल रहा है, और इसके पहले की जो हमारी अग्नि शक्ति थी उन शक्तियों की भी बात करेंगे या उन मिसाइलों की भी बात करेंगे जो बैलिस्टिक मिसाइल में इनका ज़्यादातर यूज किया जाता है, वो चाहे अर्थ टू अर्थ की बात की जाए या अर्थ टू स्काई की बात की जाती है। तो उड़ीसा के बालासोर, जिसको हमने बताया कि 18 दिसंबर 2021 को किसके द्वारा किया गया था, डीआरडीओ द्वारा इसका सफल परीक्षण किया गया है। अब इसकी बात अगर हम आते हैं तो इसकी विशेषता की भी बात कर लेते हैं। आखिर इसमें ऐसी कौन सी विशेषता है जो वर्ल्ड लेवल पर भारत को एक अच्छी पहचान दिला रहा है। तो पहली चीज तो ये है कि ये सतह से सतह पे मार करती है। कहाँ से मार करती है, मतलब अर्थ टू अर्थ की बात करती है। तो सतह से सतह की ये मिसाइल है, मतलब इसका मारक क्षमता की बात करेंगे और इसके अन्य उपकरणों की भी बात करते हैं। तो ये मिसाइल, इसकी विशेषता क्या है, ये सतह से सतह पे मार करती है। दूसरी चीज क्या है, ये परमाणु, बहुत अच्छे से जानिए, ये परमाणु मतलब जो भी हमारे यहाँ पे टेक्नोलॉजी का यूज किया जा रहा है या डीआरडीओ जिस तरह की टेक्नोलॉजी का यूज कर रही है, तो ये परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है। बहुत अच्छे से जानिए कैसी मिसाइल है ये, ये परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है और इस मिसाइल की खासियत के कारण ही इसको इसमें शामिल किया गया है। तो यह हमारी एक क्या है, परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है। इसके बाद इसका जो तीसरा कारण यह है कि ये सभी प्रकार के मिशन में, मिशन किसी भी प्रकार का हो सकता है, तो ये सभी प्रकार के मिशन में, वो मिशन कोई भी हो सकता है, वो चाहे रात्रि का हो या चाहे दिन का हो या कहीं की दूर का भी हो, तो सभी प्रकार के मिशन में इसका उपयोग क्या हो सकता है, इसको लक्ष्य भेदने के लिए, मतलब सभी प्रकार के मिशन में लक्ष्य भेदने हेतु, मतलब जो भी इसका टारगेट है उस टारगेट तक पहुंचने के लिए, तो लक्ष्य को भेदने में, लक्ष्य को भेदने में क्या है, ये सक्षम है। तो यहाँ पे इस तरह की मिसाइल की बात की जा रही है कि सभी प्रकार के मिशन में लक्ष्य को भेदने में क्या है, सक्षम है। अब सक्षम का मतलब ये होगा कि रात दिन की कोई बात नहीं होती है, मौसम कोई भी हो सकता है, स्थान कोई भी हो सकता है, इस बैलिस्टिक मिसाइल के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे ये चीज आती है कि चौथे क्रम में अगर इसकी विशेषताओं की बात की जाती है तो अग्नि सीरीज की यह एक एडवांस वर्जन है। क्या है, अग्नि सीरीज का मतलब अभी जो अग्नि मिसाइल चल रही है तो अग्नि सीरीज का ये क्या है, एक एडवांस्ड वर्जन है। एडवांस वर्जन का मतलब कि इसमें हर एक उन तकनीकी का उपयोग किया गया है जिसकी मांग आज के रक्षा तंत्र में की जा रही है। तो ये अग्नि तंत्र का क्या है, एक एडवांस वर्जन है, मतलब आप इसको किसी भी तरह से किसी भी लक्ष्य के लिए भेद कर सकते हैं। तो चार विशेषताएं तो यहाँ पे इसकी ये हो जाती हैं। और इसकी जो मिसाइल रेंज है, मिसाइल क्या है, मिसाइल अगर रेंज की बात करते हैं तो इसका रेंज 1000 किलोमीटर से लेकर के 2000 किलोमीटर के पास रखी गई है। तो ये हमारी जो agni prime की बात की जा रही है, इसकी सबसे बड़ी खासियत यहाँ पे देख लीजिए, सतह से सतह पे मार करने वाली ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है, परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है, मतलब इसको किसी भी सीजन में, किसी भी ऋतु में, किसी भी स्थान पे इसको लॉन्च किया जा सकता है, इसमें किसी तरह की कोई समस्या नहीं आएगी और सभी प्रकार के मिशन में लक्ष्य को भेदने के लिए ये सक्षम है। अग्नि सीरीज की यह एक एडवांस वर्जन है। अभी तक की जो सीरीज आई थी उसमें डिस्टेंस को लेकर के ज़्यादा बात की जा रही थी, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य की अगर बात की जाती है तो यह एक एडवांस वर्जन है, इसीलिए इसका नाम अग्नि पी प्राइम रखा गया है। और इसकी जो रेंज है वो 1000 किलोमीटर से लेकर के 2000 किलोमीटर के बीच रखी गई है और किसी भी ऋतु या किसी भी स्थान में इसको लॉन्च किया जा सकता है। तो ये तो बातें हो गई हमारी अग्नि पी प्राइम की विशेषता की। अब इसके आगे का एक और जानते हैं कि अभी तक की जो हमारे देश में अग्नि मिसाइल का प्रकार रखा गया था या उनकी रेंज की बात की गई थी या उनके विशेष महत्व को देखा गया था, तो उन महत्व वाली चीजों को हम थोड़ा सा अग्नि की सीरीज में भी देख लेते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी अग्नि की सीरीज आई है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे अन्य अग्नि मिसाइल की। किसकी बात करेंगे? अन्य अग्नि मिसाइल की अब हम बात करेंगे। तो अन्य अग्नि मिसाइल की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात ये आती है कि ऐसे कौन-कौन से अग्नि मिसाइलें हैं। तो यहाँ पे जब पहले क्रम पे आता है तो पहली जो हमारी अग्नि की मिसाइल आई थी, इसकी जो मारक क्षमता थी, मतलब अन्य अग्नि, यहाँ पे हम ये बात करते हैं कि ये सतह से सतह पे मार करती है। ये चीजें बहुत पहले मैंने आपको बता दी है, ये सतह से सतह के लिए बनाई गई है।
तो यहाँ पे ये चीजें हमारी क्लियर हो गई थी। अब अग्नि प्रथम, इसको क्या बोलते हैं, पहले स्थान पे अग्नि प्रथम जो हमारी आई थी, अग्नि फर्स्ट, तो इसकी जो मारक क्षमता थी वो मारक क्षमता थी 700 से 800 किलोमीटर की रेंज में ये मार कर सकती है। तो यहाँ पे अग्नि प्रथम की बात की जा रही है। दूसरे क्रम पे जब हम अग्नि की सीरीज को लेकर के चलते हैं तो यहाँ पे हमारी जो अग्नि टू आई थी, कौन सी आई थी, अग्नि टू, तो इसकी जो मारक क्षमता थी वो 2000 से अधिक रखी गई थी। किसकी रखी गई थी, 2000 किलोमीटर से अधिक रखी गई थी। तो यहाँ पे इसका ये क्रम बन जाता है। अब तीसरा नंबर पे जब हमारी अग्नि का मिसाइल का चलता है तो अग्नि थ्री की जब हम बात करते हैं, बहुत अच्छे से यानी अग्नि थ्री की जब हम बात करते हैं तो इसकी मारक क्षमता ढाई हजार किलोमीटर से अधिक रखी गई थी, मतलब ढाई हजार किलोमीटर। अब दो हफ्ते के बाद, मतलब अग्नि टू के बाद जितनी भी मिसाइलें बनाई गई हैं भारत में या डीआरडीओ द्वारा जो विकसित गई थी, उनमें ये खूबी रखी गई थी कि उसमें 500 किलोमीटर के रेंज को हमेशा बढ़ाया गया था। तो यहाँ से आपकी ये 500 किलोमीटर के रेंज को बढ़ाने का सिलसिला स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद हमारा आया था अग्नि फोर, मतलब जिसको हम अग्नि फोर कहते हैं। तो अग्नि फोर की जो मिसाइल क्षमता रखी गई थी इसको बढ़ा के फिर साढ़े तीन सौ किलोमीटर, मतलब तीन हजार पाँच सौ किलोमीटर से अधिक कर दिया गया था। तो यहाँ पे ये ढाई हजार, यहाँ पे दो हजार था, यहाँ पे ढाई हजार किलोमीटर और यहाँ पे फिर एक हजार किलोमीटर को बढ़ाया गया था, तो साढ़े तीन हजार किलोमीटर की बात यहाँ पे की गई थी। और जब अग्नि फाइव की बात की गई थी, क्रम में अग्नि फाइव की बात की गई थी, तो इस फाइव का जो मतलब था कि इसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर से अधिक रखी गई थी और इसमें आसपास के एशिया के वो सारे देश आ जाते हैं जहां तक इसकी मारक क्षमता पहुंच रही थी। तो इसी क्रम में हमारा जो अभी नया श्रेणी या नया रेंज लॉन्च हुआ है उसको हम अग्नि पी प्राइम के नाम से जानते हैं, लेकिन उसकी मारक क्षमता को 1000 से 2000 के बीच रखा गया है और वो किसी भी मौसम में, किसी भी ऋतु में, किसी भी तरह को कार्य करने और अपने लक्ष्य को भेदने के लिए सक्षम है। इसीलिए वो वर्तमान में चर्चा में बना हुआ था। और अभी ये हाल के 18 दिसंबर 2021 की रिपोर्ट में, 18 दिसंबर 2021 की रिपोर्ट में डीआरडीओ द्वारा इस प्रकार की मिसाइल को लॉन्च किया गया है। अब यहाँ पे कुछ अन्य अग्नि मिसाइलों की जब हम बात करते हैं तो इनकी अन्य विशेषताओं के बारे में भी देख लेते हैं कि आखिर में वो अन्य कौन सी विशेषताएं हैं जो हमारे देश के रक्षा तंत्र प्रणाली को या डिफेंस सिस्टम को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग करती हैं। तो उनमें अभी लास्ट का जो क्रम आता है वो यह आता है कि अन्य विकसित मिसाइल, ये कहाँ है? अन्य विकसित मिसाइल जो भारत में, अन्य विकसित मिसाइल की बात कर रहे हैं और किसके परिप्रेक्ष्य में कर रहे हैं, ये भारत के परिप्रेक्ष्य में कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ें बहुत अच्छे से जानिए। अगर कभी भी किसी भी मिसाइल की बात की जाती है तो वहाँ पे आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए, क्योंकि आपसे वहाँ पे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि अग्नि किस तरह का काम करती है, नाग किस तरह का काम करता है, आकाश कैसा है, त्रिशूल कैसा है। तो इसकी भी थोड़ी सी हम जानकारी ले लेते हैं। जब रक्षा तंत्र प्रणाली की बात हो रही तो वहाँ पे भारत का कौन सा स्थान आता है, उन सारी बातों को हम यहाँ पे हम क्लियर कर रहे हैं। तो पहला अगर आपसे ये पूछा जाता है, अगर कभी भी पृथ्वी की बात की जाएगी, पृथ्वी मिसाइल की मैं बात कर रहा हूं, अगर कभी पृथ्वी मिसाइल की बात की जाएगी, यहाँ पे मैंने मिसाइल को बता दिया है कि अन्य विकसित मिसाइल जो भारत में है वो कौन-कौन सी हैं, तो उनके नाम से ही आप जान जाइएगा। पृथ्वी मिसाइल की खासियत ये होती है कि ये सतह से सतह पे मार करती है। कहाँ पे? सतह से सतह के लिए ये बनाई गई है। इसी क्रम में जो दूसरा आया था उसको हमने क्या बोला था? आकाश बोला था। और इस आकाश की भी खासियत क्या है, वो भी सतह से सतह पे मार करती थी। अब इसी क्रम में जो तीसरा आया था वो हमारा क्या था, इस क्रम में जो आया था वो तीसरा था हमारा अग्नि। अब अग्नि की बातें भी जानिए कि अग्नि की बात क्या था, उसमें हमारा तीसरे क्रम में क्या आया था, अग्नि, और ये भी सतह से सतह पे मार करती थी। अब चौथे क्रम की बात जब की जाती है तो यहाँ पे हमारी जो अन्य मिसाइल थी उसका नाम था त्रिशूल। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसको फेंक के मारने वाला, जैसे त्रिशूल होता है, आप सतह से हवा में मारते हैं, मतलब सतह से हवा की तरफ होता है। तो यहाँ पे इसका मतलब ये हो गया कि ये त्रिशूल जो था वो सतह से आकाश की तरफ की तरफ इसका वार होता है, तो इसके लिए इसका नाम त्रिशूल रखा गया था। और पांचवें क्रम पे जिसका हम नाग बोलते हैं, तो ये नाग क्या है? नाग एक प्रकार का टैंक रोधी मिसाइल है। क्या है ये? टैंक रोधी मिसाइल है, जिससे हम किसी भी प्रकार के टैंक को नष्ट कर सकते हैं, इसी वजह से इसका नाम नाग रखा गया है। तो ये drdo द्वारा विकसित कुछ अन्य सक्षम मिसाइल हैं जिनका नाम आप समय-समय पे न्यूज़पेपर या टीवी चैनल पे सुनते रहते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ नाम से ही नहीं, उस नाम से भी अगर आप उनकी पहचान कर लेंगे तो एग्जाम में आपके लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा। पृथ्वी, अग्नि और आकाश ये सतह से सतह पे मार करते हैं। त्रिशूल जैसा कि नाम से क्लियर हो जाता है, ये सतह से आकाश की तरफ मार करता है। और नाग क्या है? हमारे भारत का drdo द्वारा विकसित एक टैंक रोधी मिसाइल है। तो आज हमने आपको अग्नि पी प्राइम के बारे में जानकारी दी है और ये भारत के लिए एक स्वर्णिम भविष्य की एक देन है कि आने वाले समय में हम विश्व के पटल पर एक अच्छी पोजीशन पर अपने रक्षा तंत्र प्रणाली को लेकर के अपने डिफेंस सिस्टम को स्ट्रांग करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो आज के टॉपिक में हमारा जो पी प्राइम का टॉपिक था उसको यहीं पे हम खत्म करते हैं। मिलते हैं एक नए चैप्टर में एक नए तथ्य और विश्लेषणों के साथ। तब तक augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।